राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बेबी ओल्ड जीन्स से बीटीएस पाउच बनाना सीखेंगे सिर्फ पाँच मिनट के अंदर फ्रेंड्स। इसके लिए पहले हमें काट छाट कर लेना है, जितना साइज़ हमें चाहिए उतना ही हमें लंबाई चौड़ाई ले लेना है। ये pencil pouch बना रहे हैं फ्रेंड्स। उससे पहले हम लोगो बना लेते हैं। अब हमें सेंटर पे निशान लगा लेनी है। निशान लगाने के बाद एक इंच हमें सेंटर से सीधी पॉइंट पे निशान लगा लेना है। अब पॉइंट से आधा इंच हमें सीधी लाइन लगा लेनी है। अब पॉइंट से आधा इंच नीचे की साइड में लाइन लगाकर देखिए, अब हमें मिला लेना है लोगों को तिरछे में। मिलाने के बाद फ्रेंड्स पेपर पेस्टिंग कर देते हैं। पेपर पेस्टिंग करने के बाद इसे फोल्ड करके हमें जहाँ पे हम निशान लगाए हैं इसे हमें कट कर लेना है ताकि हमारा लोगो बीटीएस का मिल जाए। ये देखिए, हाँ, अब बीच से हम कट कर लेते हैं। ये देखिए बीटीएस का लोगो कंप्लीट हो गया है। अब बीटीएस के लोगो को आप पर्स के ऊपर, पाउच के ऊपर चाहे जहाँ एडजस्ट कीजिए। ये हम नीचे साइड एडजस्ट कर रहे हैं। चारों तरफ सिलाई करने के बाद अब दूसरे हिस्से को भी रख के बीच में थोड़ा सा गैपिंग रहेगा लोगों में, चारों तरफ स्टिच कर लेंगे। अब बीटीएस का लोगो रेडी हो गया है। अब फ्रेंड्स कट कर लेंगे। अब हमें चैन लगाना है, जीप लगाना है। जीप हमारी लग जाएगी। हमें सीधे साइड पे, सीधे साइड हमारा चैन पे रह, नीचे रहेगा। अब हमें लाइनिंग का कपड़ा चैन के ऊपर रख के जीप के ऊपर पलट के उसी सिलाई के ऊपर से वापस से चलाना है। सीधी सिलाई कर लेनी है। करने के बाद फ्रेंड्स हमें ऐसे जो एक हमारा जीप का खुला हुआ भाग है, जीन्स वाला पार्ट लेके हमें सीधे स्टिच कर लेना है। लाइनिंग का हम लाइनिंग के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। ये चैन लाइनिंग से छूता हुआ दूसरे चैन पे हम स्टिच करेंगे। लाइनिंग पे लाइनिंग स्टिच नहीं करना है फ्रेंड्स, अगले वाले चैन पे ही स्टिच करना है जिसमें हम अदर जीन्स का कपड़ा अटैच किए हैं। अब इसको हम सीधा कर लेंगे, पूरी तरीके से खुलेगा नहीं क्योंकि जीप ऑलरेडी क्लोज है। अब हमें टॉप स्टिच लगा लेनी है। चैन खुली है तो आसानी से टॉप स्टिच दोनों साइड में लग जाएगा। ये देखिए टॉप स्टिच लग गई है।
अब टॉप स्टिच के बाद फ्रेंड्स हमें पाँच इंच का स्ट्रिप लेना है, उसको फोल्ड करके जीप की साइड में जहाँ से जीप खुलती है, बंद होती है, वहाँ पे बीचों बीच सेंटर में रख के साइड भी हम सिलाई कर देंगे, इधर साइड भी सिलाई कर देंगे, दोनों साइड सिलाई कर दिए हैं किनारे किनारे। ये देखिए, अब एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे। अब हम पाउच को ये देखिए साइड साइड से एक और सिलाई लगा के मजबूती के साथ। अब फ्रेंड्स पाउच को एक एक इंच पे हमें मार्क लगा के उसको बॉटम को रेडी कर लेना है। इधर भी कट कर लेंगे, कटा हुआ भाग रख के निशान लग गया है। अब इसको भी कट करके हमें दोनों सिरों को मिलाते हुए स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद दूसरा भी हिस्सा स्टिच कर लेते हैं और हमारा पाउच बनके पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स बीटीएस पाउच बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ में है। आज हम एक सब्सक्राइबर की डिमांड पे बीटीएस पाउच बनाना बहुत ही सरल तरीके से बताए हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। ऐसे ही वीडियो, प्यारे प्यारे वीडियो, ब्यूटीफुल रीयूज लेकर फिर मिलते हैं। Thank you so much for watching my video.